इस कड़कडाती सर्दी में एंटेटेन्मेंट इंडस्ट्री से आई एक ब्लॉग बस्टर न्यूस ने बॉक्स ओफिस का ताफमान बढ़ा दिया है और चारो तरफ लोगों के पसी ने छुटवा दिये हैं ये खबर जुड़ी हुई है अब तक के सबसे अनिक्सपेक्टेड और एकदम सर्प्राइसिंग कोलैबोरेशन से जो अकले साल आपको हमें और पूरी दुनिया को देखने को मिलने वाला है जीहाँ शारुक खान के साथ धाग जमाने के बाद अब भाईजान सनी दियौल संग गदर मचाने की तयारी कर रहे हैं और उनके साथ नई फिल्म में नजर आने वाले हैं दरसल इन दिनो सनी दियौल अपनी अपकमिंग फिल्म सफर की तयारी में लगे हुए हैं इस फिल्म में सनी दियौल के बाद अब सलमान खान की भी एंट्री हो चुकी है हाला कि सलमान खान इस फील्म में सिर्फ केमियो रोल करते हुए दिखाई देने वाले हैं रिपोर्ट्स की माने तो वो जनवरी में फिल्म सफर की शूटिंग करेंगे हाला कि पिंक विल्ला ने फिल्म मेकिंग से जुड़े एक सोर्स के हवाले से बताया है कि सफर एक बेहद दिल छू लेने वाली फिल्म होने वाली है जो सनी दियौल और एक चाइल्ड आर्टिस्ट की अलग-अलग मुश्किलों से भरे सफर की कहानी होगी सनी दियौल चाहते थे कि सल्मान खान फिल्म में कैमियो करे इसके लिए उन्होंने खुद कॉल कर उनसे कैमियो की रिक्वेस्ट भी की थी सल्मान खान कॉल पर ही फिल्म के लिए रासी हो गए है रिपोर्ट्स के मताबिक सल्मान खान जनवरी में इस फिल्म के लिए कैमियो की शूटिंग करेंगे सल्मान सिर्फ एक दिन का शूट करेंगे फिल्म में वो सूपरस्टार सल्मान खान की ही भूमिका में दिखाई देंगे सल्मान खान सनी द्यॉल के साथ शूटिंग के लिए काफी ज़ादा एक्साइटेड हैं वहीं इस खबर के सामने आने की बाद से सल्मान खान और खास दोर पर सनी द्यॉल के फैंस बेहत ही खुश नज़रा रहे हैं फैंस दोनों स्टार्स को आप बेस सबी से इस फिल्म में देखने का इंतिसार कर रहे हैं इसे के साथ माना ये ज़ा रहा है कि सल्मान और सनी की ये जोडी सारे रिकॉर्ड प्रेक कर देने वाली है बतादे के फिल्म सफर का प्रोडक्शन विशाल वराना की बैनर तले एंचेलान प्रोडक्शन के तहत किया ज़ा रहा है ये फिल्म 2024 के आखरी तक बिग स्क्रीन पर रिलीस हो सकती है इस फिल्म की शूटिंग के बाद सणी दे औल लाहॉर उनिस तो सैंतालिस की शूटिंग शूरू करेंगे इसके बाद माई थ्री के साथ एक बिना टाइल की फिल्म की शूटिंग करेंगे इसके लावा खबर आ रही है कि 2024 के अंध तक वो अपनी फिल्म बॉर्डर के सीक्वल के भी शूटिंग शुरू कर देने वाले है